हेलो गाइस वेलकम बैक तो मैंने जैसे कि पिछले वीडियो में बताया था कि हमारा जो लास्ट का फॉर्मूला का प्रूफ है वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। सो, इस वीडियो में हम उसी के लिए उसी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हाइपरबोलिक में होने वाला है। ये जो पांच फॉर्मूलाज हैं इन फॉर्मूलाज के प्रूफ हमने देखे और आज हम इन दो फॉर्मूला का प्रूफ देखने वाले हैं। सो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए तो आपको इजी तरीके से ये भी प्रूफ आप इजी तरीके से कर सकते हो। सो चलो शुरुआत करते हैं हमारे इस वीडियो के लिए। तो देखो आज के वीडियो में हम ये फॉर्मूला प्रूफ करने वाले हैं जो है cos hyperbolic A T is equal to S upon में S square minus S square. मैं आपको ये फॉर्मूला प्रूफ करके बताने वाला हूँ और जो कॉस हाइपरबोलिक ए टी का फॉर्मूला है वो आपको अपनी तरफ से ही प्रूफ करना है और मुझको पूरी गारंटी है कि आप वो प्रूफ कर सकते हो इस फॉर्मूले को समझने के बाद। ये हमारा लैपलास ट्रांसफॉर्म की फर्स्ट डेफिनेशन है वो हमने देखी, जहाँ पर हमको एफ ऑफ टी में क्या पुट करना होता है तो कॉस कॉस हाइपरबोलिक ए टी, यहाँ पर कॉस हाइपरबोलिक ए टी दिया हुआ है तो हम एफ ऑफ टी की जगह पर क्या पुट करेंगे, कॉस हाइपरबोलिक ए टी। लेकिन देखो ये दो फॉर्मूलाज एंड जो पिछले दो फॉर्मूलाज है उसमें भी मैं था कि कुछ एक्स्ट्रा फॉर्मूलाज भी हमको पार्ट करने याद रखने। Cos hyperbolic A T is equal होता है ई पावर में ए टी प्लस ई पावर में माइनस ए टी। देखो पहले ए टी है बाद में माइनस ए टी है अपॉन में टू है, ठीक है। ये फॉर्मूला है कॉस हाइपरबोलिक ए टी का, यानी कि हम कॉस हाइपरबोलिक ए टी को ई के फॉर्म में इस तरीके से लिख सकते हैं। सो मैंने क्या किया यहाँ पर, वही किया जो कॉस हाइपरबोलिक ए टी था वो इस फॉर्म में लिख लिया। आ, इस फॉर्म में लिखने के बाद मैंने क्या किया, देखो ये जो था ये टू कांस्टेंट है तो वो मैंने बाहर निकाल लिया। हमको पता है इंटीग्रेशन में कांस्टेंट का कुछ काम नहीं होता है, सो मैंने उसको पहले बाहर निकाल दिया। एंड ये जो था ये सेपरेटली सेपरेटली इनको इंटीग्रेट करने के लिए मैंने रख लिया ताकि इंटीग्रेशन थोड़ा इजी पड़ जाए। तो देखो E minus S T dot E A T D T इस फॉर्मूले का प्रूफ हमने पहले वीडियो में देखा है। इस फॉर्मूले का प्रूफ क्या था, तो वन अपॉन में एस माइनस ए, ये जो हमने फॉर्मूला है वो प्रूफ किया है, तो वो मैंने इसमें डायरेक्टली इस तरीके से लिख, ये पार्ट हमको सॉल्व करना है तो ये ये पार्ट हमने सॉल्व किया। यहाँ पर भी देखो T T and minus minus common ले लिया तो minus common and T common बीच में बच गया एस प्लस ए, ठीक है, क्योंकि बेस से में हम इसकी क्या कर सकते हैं, एडिशन कर सकते हैं। सो कर कर दी वो। आ, आगे अगर हमने देखा, आगे क्या किया कि वो जो था उसको इजी तरीके से इंटीग्रेशन कर दिया। इंटीग्रेशन करने के बाद हमको बताया जो कांस्टेंट होता है वो नीचे भी आता है। ई एक्स का फॉर्मूला है ये, ई एक्स E E A X D X का फॉर्मूला है ताकि ई ए एक्स अपॉन में ए आता है, ठीक है, जो कांस्टेंट आता है वो नीचे आता है। सो वो नीचे पे आ गया, ज़ीरो टू इन्फिनिटी हमने लिमिट्स पुट कर दिया। सो बाकी का वैसा का वैसा हमको सिर्फ ये पार्ट को सॉल्व करना है, तो हमने लिमिट्स पुट कर दिए, पहला पहला इन्फिनिटी पुट कर दिया, बाद में ज़ीरो पुट कर दिया, ठीक है, नीचे का सेम, क्योंकि टी टी की जगह पर पुट करना होता है। एंड बाद में अगर हमने देखा तो ई इन्फिनिटी की वैल्यू होती है ज़ीरो, इन्फिनिटी वैल्यू होती है ज़ीरो, तो ये पूरी टर्म क्या बन गई ज़ीरो, ये पूरी टर्म क्या बन गई ज़ीरो, एंड ई ज़ीरो की वैल्यू होती है वन, तो ये बन गया वन। वन बनने के बाद ये प्लस ये माइनस एंड ये माइनस, इनका मल्टीप्लिकेशन हो गया, और मल्टीप्लिकेशन के बाद माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस। सो ई ज़ीरो की वैल्यू होती है वन, ये पूरी टर्म कैंसिल एंड ये माइनस माइनस का प्लस, तो ये हमारा आ गया। उसके बाद ये हमने सॉल्व किया, ये ये किस तरीके से हमने सॉल्व किया, आ, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आ गया, ये यहाँ पर आ गया, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हमको पता है कि A A plus B and A minus B हो तो हम उसको A square minus B square लिख सकते हैं, ये फॉर्मूला है। सो वही हमने यहाँ पर यूज़ किया है। सो ये हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर ए एंड ए कैंसिल हो गया, सो रह गया टू एस, रह क्या गया टू एस, ये टू एंड ये टू कैंसिल होने के बाद हमारा जो प्रूफ था वो मिल गया एस अपॉन में S square minus S square. तो ये हमारा फाइनली प्रूफ हो गया। इसी तरीके का प्रूफ है हमारा साइन का। सिर्फ साइन में क्या होता है, साइन हाइपरबोलिक ए टी का फॉर्मूला क्या है कि यहाँ पर जो E A T and E minus A T upon में टू, ये पूरा सेम है, सिर्फ जहाँ पर कॉस में प्लस होता है साइन में माइनस होता है। सो, अगर यहाँ पर माइनस किया तो यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें चेंज हो जाएगी, यहाँ पर माइनस आ गया, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर भी हमने देखा तो यहाँ पे माइनस आ गया, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस आने की वजह से ये जो टर्म यहाँ पे जाएगी उसका साइन क्या हो जाएगा चेंज, एस को प्लस की जगह पर माइनस आएगा एंड ए को माइनस की जगह पर प्लस आएगा। इसकी वजह से ए एंड ए जो ए जहाँ पर ए एंड ए कैंसिल होता था यहाँ पर क्या होगा कैंसिल एस एंड ये एस, क्योंकि यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर प्लस, ए की साइन सेम हो जाएगी, एस की साइन अपोज हो जाएंगी, तो एस कैंसिल हो जाएगा एंड टू ये आएगा यहाँ पर एंड टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो बाद में आंसर रहेगा हमारा टू टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो बाद में आएगा हमारा ए अपॉन में S square minus S square. तो मैंने ओरली आपको बता दिया है, ये आपको जो दूसरा प्रूफ है जो साइन हाइपरबोलिक एटी का है वो आपको खुद से करना है। सो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। सो अगले वीडियो में हम क्या बताने वाले हैं, तो ये जो हमने पूरे फॉर्मूलाज देखे, फॉर्मूलाज के प्रूफ देखे, इन प्रूफ के बेसिस पे हमको, इन फॉर्मूला के बेसिस पे हम किस तरीके से लैप्लास ट्रांसफॉर्म की जो सम है वो किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, सो उनके एग्जाम्पल्स लेने वाले हैं। सो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, पढ़ते रहिए।